अब तामसी आदमी का, रजोगुन का नीचा इस्साई तामस है, थोड़ा बेद पड़ेगा, तामसी भोजन के बारे में बगवान कहते हैं, यात यामम, जो जिसके उपर याम, याम कहते हैं, पुराने जो टाइम फेक्टर्स थे, उनमें ये आठ याम होती थी, आठ याम, चौंसट गड़ी, याम को प्रहर भी कहा है, अश्ट प्रहर चौंसट गड़ी, आठ प्रहर में चौंसट गड़ी हुआ करती थी, पुरानी भाशा में, तो एक प्रहर तीन घंटे का होता है, ऐस चौईस घंटे काउंट हुए हैं दिन और रात के, तो याम, या कहा यात याम, जिसके उपर तीन घंटे से पहले बनाया हुआ भोजन है, तीन घंटे बाद खाया जा रहा है, वो तमोगुन है, तमोगुनी बुद्धी देगा, त तीन घंटे पहले बनाया हुआ भोजन, एक यहां पर विशेश छूट दिये बड़े महापुरसों ने, कि जो बगवान को अरपन किया हुआ, बगवान को जो भोजन को अरपन कर दिया है, वो प्रशाद रूप में जो भोजन है, वो चाहे बारे गंटे का भी ठंडा हो, त जो भी वो आपको शुद्ध बुद्ध देगा, बगवान को जो भोजन अरपनी नहीं हुआ, और तीन घंटे, चार घंटे, छे गंटे पुराना है, वो तमुगोनी भोजन कहला है, यात यामम, जिसके उपर एक याम, एक प्रहर गुजर गया, मालो सुबह तयार किया भोजन होना चाहिए, इसलिए तो लोग गरम गरम भोजन खाते हैं, गरम भोजन, गरम भोजन, जो अभी-अभी बनाया है, उसका मेह तो अधिक है, और जो बासी पड़ा है, यात यामम है, वो भोजन जो है, तमअगुनी रजगुनी बुद्धि देगा, यातियामम गत्रसम जिसमें टेश्ट नहीं है, टेश्ट लेस है, स्वादिष्ट नहीं है वो भोजन भी आपको तमोगोणी बुद्धी देगा उदर सतोगोणी भोजन में गया रस्युक्ता, रसह, रश्या, रश्यानी रस्युक्त जो रस्युक्ते हैं, जूस जूस, जिसके अंदर बराई, रस्यानी स्वाद रस क्या है, स्वाद, टेश्टी, इधर का है जो टेश्ट नहीं है जिस भोजन में टेश्ट नहीं है, स्वाद नहीं है, उतमोगोणी है यातियामं गत्रसम पूति परियुसितम चैयत पूति यानि बासी भोजन बासा हो गया है बास माने लग गई है परियुसितम दुरगंद फैल गई है उच्छिष्टम चापिमेद उच्छिष्ट यानि जूटा आपने भोजन किया और जो बच गया उसको बांद के पैकर के रख दिया फिर दुबारा दो, चार, छे, गण्टे में उसी गोठा के खाया ये है उच्छिष्टम या किसी ने जूटा छोड़ दिया उसको आपने पैक करके रख दिया या उसको खाया ये भी आपको तमुगुणी बुद्धी देगा जूटा भोजन उच्छिश्टा खुद का भी जूटा क्यों नहीं हो जैसे आपने गिलास से पानी पी लिया और रख दिया जूटा हो गया पानी अब इसी पानी को आप दो-चार गंटे बाद फिर आके पिएंगे ये पानी आपको शुद्ध बुद्धी नहीं देगा ये जूटा भोजन है ऐसे ये आपने भोजन किया थाली में डाल करके और आदा तो खालिया आदा बच गया अब इसको पैक करके आपने रख दिया फिर आके इसी को खालिया ये तमुगोणी भुद्धी देगा या किसे ने दूसरे ने जूटा छोड़ दिया चाहिए ओ आपका भाई हो बाप हो कोई भी हो पती क्यों ना हो और उस जूटे भुजन को आप खा रहे है वो भी आपको तमुगोणी भुद्धी देगा उच्छिष्टम एक ही छूट दिये यहाँ पर मापूर सोने संतों ने कि गुरु जी का जूटा खा लेना कि गुरु जी इतने उच्छे इस तरप है कि उनकी जूट खाने से आपको बुद्धी शुद्धा आएगी बाकी नहीं मना किया है उच्छिष्टम जूटा भुजन है तमुगोणी भुजन उच्छिष्टम अपी चामेद्यम चामेद्य गेदे जो छूने लायक नहीं जो टचेबल नहीं है उसको चूने अंटचेबल है चूने का मन भी नहीं करता सत्वगोणी पुरुष्ट जिस भुजन को चूते भी नहीं ऐसे तो तमुगोणी तो खाएंगे ही चूके ही उदो अंदर ही डालेंगे जो चूने लायक नहीं किन के लिए सत्वगोणी पुरुष्टों को लिए सत्वगोणी पुरुष्ट मांस को चूते नहीं आतनी लगाते अंडे को आमलेट को दारु को शराब को नहीं चूते दूर रहते हैं कि दूर उठावाई तू दूर कर चामेद्यम यह है अंटचेबल जिसको चूना भी नहीं चाहिए ऐसा भोजन तमगोणी भोजन है जो चूने का भी धर्म नहीं खून मांस सत्वगोणी आदमी नहीं चूएगा शराब को क्यों चूएगा सत्वगोणी आदमी जाकर के कोई संत मात्मा शराब को चूएगा नहीं वो नहीं चूएगा या मांस को चूएगा नहीं चूएगा यात्यामं गतरसं पूती परियुसितं चैत उच्छिष्टं अपी चामेद्यम भोजनं तामस प्रियम यह तामसी ब्रिक्ति को ऐसे भोजन पसंद है प्रीय है पसंद है नहीं है प्रीय है ताम सी आदमी को जो अंदकार में जीता है तो इसमें यात्यामम तीन गंटी से पहले बनाया हुआ गत्रसम जो टेश्टी नी टेश्ट लेस पूती जो बासी हो गया है सड़ गया है परियुशित्म पूती यनी बासी हो गया है परियुशित्म यनी सड़ गया है दुरगंद मार रहा है बंदर भी सूंग लेता है और खुश वो नहीं है फैक देता है लेकिता वो मनुष्य है से समाज में जो दुरगंद युक्त भोजन करते हैं लेकिन वो दुरगंद भी सुगंद लगती है शराब में कितनी भी दुरगंद हो या सिग्रेट में या हैरोईन में या मांस में सड़े हुए मांस में वो दुरगंद को भी हो सुगंदी मांते हैं कोई शराबी से पूछो, वो शराब की खुश्प, अभी तो इत्र चले हुए सेंट इस्प्रे, वो शराब की नशेवा, शराब की इसमेल है, उनके अंदर वो ही चलते हैं जादा, सारे संसार में वो ही सबसे जादा इस्प्रे बिकता है, इत्र, सेंट, जिसमें शराब जैसी बास आ रही हो तो समाज नीचे से उपर तक तमोगुण में जीएगा तो इसके आलत खराब हो जाएगी यातियामम गतरसंपूति परियूसितम चयत उच्छिष्टम अपी चामे ध्यम भोजनम तामस प्रियम तो एक तमोगुणी अंधकार में जो जीने वाले ब्यक्ति हैं जिनका सुवाव अंदा है बिचार धारा अंधी है जिनकी बुद्धी अंधी है वो लोग ऐसा ही भोजन करते हैं अंदा ही भोजन करते हैं तो उनका विकाश कैसे होगा अंदे अंदा ठेलिया दोनोई कूप पढ़न्द, ये तो दोनोई कूए में पढ़ने वाले हैं, जाके गुरुजी अंदडे चेला खरा निरंद, जिनके गुरुजी मार्ग दर्शक या सलाकार या मित्रमंडल अंदे हैं, वो जो सला देंगे, वो तो अंदा बनाने की सला देंगे, आपको अंदा ह बना रालेंगे जाके गुरुजी अंदडे चेलो खरो निरंद अंदे अंदा ठेलिया दोनों कूप पढ़ंद तो यह कोई में पढ़ेंगे अंद कूप में जा काले नाग मड़ा रहे डेड़ फनकार मार रहे हैं तमोगुणी भगवान सरी कृष्ण ने गीता में कहा है तमोगुणी नरक में ढखेल दिये जाते हैं ढखेल ना ने ढखका मार देना उन्हों यह नहीं हो यह बिमान आता है लेने के लिए कि चले साथ, आपने बहुत चमतकारिक काम किये हैं, नरक में जाने के काम किये हैं, आईए आपको बिमान लेके आएं नरक से हम लोग, नहीं, बगवान सरी कृष्ण कहते हैं कि तमुग उनी पूरसों को नरक में ढखका मार दिया जाता है, नरक की और ढखकेल दिया जाता है, वा जनम जनम दर जनम वा अंदकूप अंदकार में नरक में जीते हैं जनम लेते हैं बर्द मरते हैं ऐसे असुर दुष्ट राक्षस कहलाते हैं जो अंदकार में जीते हैं अंदकार में काम करते हैं संसार में बिस पैदा करते हैं यह अंदतम लोग हैं चाहिए ओ टेरर हो यह चोर हो, ढाकू हो, अत्यारे हो समाज दूशित समाज की लक्षन हो जाते हैं पैदा तो इनके भोजिन भी गड़ जाते हैं आरस्तवपी सरवश्यत्रिविधो भवती प्रियः यग्यस तपस तथा दानम ते सामबेदम इमं स्रुनू आयूह सत्त बलारुग्य सुख प्रीती विवर्दना रश्याह इसनिकदा इस्थिरा हिर्द्या आहारा सात्विक प्रियाह इस सतोणी मनुष्य के भोजन बतलाए भगवान ने कट्वाम लवना त्योशन तेक्षन रोक्ष विदाईना आहारा राजसेश्टा दुख शोका मैं प्रदा यह रजोगुणी पुरुष के दुख देने वाले चिंता पैदा करने वाले रजोगुणी आहारें बीमारी पैदा करने वाले यातियामम गतरसम पूती परियुसितम चयत उच्छिष्टम अपीचामेद्यम भोजनम तामस्प्रियम ये तमोगुणी पुरुस के भोजन बतलाए सड़े बासी गंदे जूटे छोने लाइक भी नहीं ऐसे भोजन तमोगुणी पुरुस को ज़्यादा पसंद आते हैं तो तमोगुणी पुरुष हो या रजोगुणी हो या सतोगुणी हो सतोगुणी पुरुष परमे श्वर की और यातरा कर सकता है ये जागरीत प्रानी है इसके लिए दरवाजे खुल चुके हैं अब ये आगे बड़े या ने बड़े सत्वगुणी पुरुस सुद्ध शत्व में इस्तिर हो सकता है परमात्मा की गोदी में चरणों में जा सकता है रजोगुणी सत्वगुण इस तर पर आ सकता है तमोगुणी भी रजोगुणी इस तर को भी क्रोस करके सत्वगुण में आ सकता है और सत्वगुणी के लिए दरवाजे खुले परमात्मा के सर्फ यूटर लेनी की जरूता है आप चाहे हज्जारों में दूर चलेगे ले गलत दिशा में चलेगे अभी यूटर ले लो शास्त्र कहते हैं संत कहते हैं स्वयम भगवान के वाक्य हैं इनको माल लो तो आप सुखी हो जाओगे आप तंदरुस्त हो जाओगे आप आनंद के धनी बनोगे सुख के स्रोत जर्ने आपके इर्दे से फूट निकलेंगे सुखी सुख बरसेगा पहगवान कहते हैं कि अर्जुन जैसे भोजन तिन प्रकार का होता है ऐसे यग, दान और तप ये भी तीन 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 फैकल्टीज में बाटा है ये भी रजगुनी, सतगुनी, तमगुनी होते हैं आहारस्तवपी सरवश्य, त्रिविदो भवती प्रियह, यग्यस तपस तथा दानम, तेसाम बेदम, इमम सुर्णू, ए अर्जुनी से भी तु सुन, इनमें भी बेद है, यग्यों में, यग्य भी तीन प्रकार के बतलाएंगी भगुवान दान भी तीन प्रकार का होता है, और तप भी, तप क्या है, यग्य क्या है, और दान क्या है, ये जान लेना चाहिए, समझ लेना चाहिए यग्य अंग्येजी मीसका शब्द मिलता है, सैक्रीफाई, सैक्रिफिकेशन, जो हम कोई चीज, बलीदान करते हैं, भगवान की श्री चर्ण कमलों में, न Shawr करते हैं, उसको यग्य कहा है बली देते हैं, नारियल बली देते हैं, आॉतियां देते हैं, हवण करते हैं उसके साथ में सुन्दर भगवान का ब्यंजन बनाके उनको भोग लगाते हैं और आने वाले आगंतुकों को खिलाते पिलाते हैं रिष्टेदार बंदू बांदों को वस्त्र देते हैं दान करते हैं दान की महिमा है यग्य की महिमा है तप की महिमा है यग्यस तपस तता दानम तेसाम भेदम इनमें भेद हैं यग्य तो बहुत लोग करते हैं लिए कोई तमोगुणी यग्य करता है कोई रजोगुणी यग्य करता है कोई सतोगुणी यग्य करता है सभी करते हैं संसार में येक तब भी करते हैं लोग तब करते हैं तभी तो बिल्लिंग बनती हैं बड़ी बड़ी तब यानि मेनत कड़ी मेनत लिए कोई रजोगुनी तब करता है चले दिल्ली की और पद को प्रात्त करने ये रजोगुनी तब है बड़ा परिश्रम है जीत गए तो वावा नहीं हार गए तो तोते उड़ जाते हैं मूँ के या पार्टिन ने रिजेक्ट कर दिया तो भी तोते उड़ जाते हैं रो पड़ता है चेहरा तब है मेहनत बड़ी है इसमें कहां से जागरन शुरू करना है कहां से प्रारंब करनी है कहां से लोगों को जगाना है कि वहिया बोट मुझे ही देना सब गरवार छोड़ देना पड़ता है किदर बच्चे हैं किदर पत्नी है बड़ी कड़ी मेनत कर रहे हैं कहा गए पापा चार बजे उटके अरे बेटा हो बोट वालों को समझाने गए हैं कि बोट मुझे देना बड़ी कड़ी मेनत कर रहे हैं ये भी तप है ये रजोगोनी तप है तमोगोनी तप है और तब की फैकल्टी भी शरीर में तीन जगा है, मन का तब है, वानी का तब है और शरीर का तब है तो आएए इसी संधर्व में हम आगे प्रुवेश करते हैं ओम नमो भगवते वासु देवायल ओम नमो भगवते वासु देवायल ओम नमो भगवते वासु देवायल नारायनम नमस्कृत्यम नरमचेव नरोतमं देवीम सरस्वतीम व्यासं ततो जया मुदीरे नष्ट प्राइसु अभद्रेशु नित्यम भागवत सेवया भगवते उत्तम इश्लोके भक्तिर भवती नष्ट की ओम शांति ही शांति ही शांति ही यग्यस्तपस्तदादानम तेसाम बेदम इमम सुनू भगवाण स्री कृष्ण ने कहा है कि भोजन जिस प्रकार से तीन प्रकार का होता है उसी प्रकार से यग्य, दान और तब भी तीन प्रकार के होते हैं आरस्त भोजने ने आहार, आहारस्त वपी सरवश्य, तरिविधो भवती प्रिया, यग्यस्तपस्तदादानम तेसाम बेदम इमम सुनू हे अर्जन, मुझसे ये भी सुन कि किस प्रकार से यग्य, तीन प्रकार के होते हैं, और तब तीन प्रकार के होते हैं, और दान भी तीन प्रकार के होते हैं सबसे पहले भगवान ने आहार के विशे में बतलाया है सरदा के बाद और अब यग के विशे में बतलाते हैं तो आईए यग के विशे में हम समझ लेते हैं बगवान स्री कृष्ण ने इस स्लोग में कहा है ए फला कांग्षिर भिर्यग्यो विदी दिष्टो ये इज्यते यस्टब्यम्य वेती मनहां समाधाय से सात्विका आए प्षण वेती है ऑपक्षण अरखर प्रफंड्टित्नि ह। ने इस सिर्श कि गवान के मतने कि वी और कई आफ ब्सक्ब्राइब भिक्तर्वन्प विश्यत सू कि टिवश्यत बव्र आपना स्वीलने कि इस मतror और ये opens़िक्त्य favored एफ एफ ने इस वीवर्ण इस सत्रुगुन यग्य के बिसे में कहा, ऐ फलाक आंक्षी, जिस यग्य को करके आदमी को फल नहीं चाहिए, कितना सुन्दर यग्य है, इसको अपना, अपनी ड्यूटी, अपना कर्तेब समझ करके, करना चाहिए, कि मेरा मनुष्य जीवन में आया हूं में, मेरा कर्तेब बे कि मैं यग्य करूँ, उस भगवान को रिजाने के लिए, परसन करने के लिए, मैं सैक्रिफाइसेज दूँ, मैं बलिदान दूँ, कुछ फूलों की माला चड़ाओं, हवन करूँ, भोग लगाओं, आर्ति करूँ, अपनी रिष्टेदारों को, ब्योहारियों को, मित्रों को, और दूसरे दूसरे लोगों को निमंत्रित करूँ, बुलाओं, उनको खिलाओं, पिलाओं, सामर्त है, तो मैं उनको कुछ न्योच्छावर करूँ, क्योंकि इनफेक्ट वास्तों में ये सारा संसार ही भगवान का स्वरूप है, आपके अंदर जब भगवत भावना होती है, और उस भगवत भावना से, जहां जो कारिया आप करते हैं, मालो किसे ने दाना पक्षियों को डाला, लिए डालने के समय आपका भाव ये है, कि मैं पक्षियों को नहीं, कबूतरों को और चिडियों को नहीं, मैं उस साक्षाथ उस परमात्मा को ये दाना डाल रहा हूं, चुगा रहा हूं, मेरा प्रेम निच्छावर कर रहा हूं, इन दानों के साथ में, मेरी बक्ती को, मैं कि ये ये का सरूप है, आप ये कर रहे हैं, उस परमात्मा को रिजाने के लिए, और फल की इच्छा नहीं कर रहे हैं, लोग पंचियों को दाना डालते हैं, कि कोई पंडित जी ने बतलाया, कि साथ सनिवार तुम कबूतरों को दाना चुगा देना, या कुत्तों को, या का किया, किया तो अच्छा, कुत्ते को भूके, कुत्ते को रोटी भी किलाई, या पंचि को दाना भी डाला, या किसी भूके को भोजन कराया, या जरुत बंद को वस्तर दिया, लेनि ये देने के बाद आपने कुछ अभिलाशा आपने एर्दे में की, कि पंड़जी कहते थे कि ऐसे करोगे तो तुमारा शनी उतर जाएगा यह एक पंड़जी कहते दे कि आप एक रुपया दोगे तो आपको एक हजार रुपया वापिस मिलेगा भगवान का जैसे वो गातें ट्रेन में बंबई की ट्रेनों में कि तुम्हें एक पैसा दोगे वो दस लाक देगा नहीं यह तो फला कांक्षी हो गए यह यह एक यह फला कांक्षी जिस यह को करके आपको कोई फल नहीं चाहिए आपने अपना कर्ते बे समझ के और ये यग किया कि मैं मुझे मनुष भगवान ने सब कुछ दिया है मुझे मानव शरीड दिया सुन्दर नेत्र दिये ये दर्ती माता सुन्दर वसुन्दरा रहने के लिए दिये सुन्दर अन जल खाने पीने को दिये बरसात होती है बादल गरस्ते हैं खेती पैदा होती है सुद्धी मुझे दी भवाने सोचने समझने की अच्छे बुरख्या ग्यान दिया सब कुछ उस प्रभू ने मुझे दिया है मैं क्यों नहीं कुछ जो मेरे पास है उसे उनके चर्णों में अर्पन करूँ बलिदान करूँ नियो च्छावर करूँ पैसा है तो पैसा बुद्धी है तो बुद्धी ग्यान यग नहीं होता है कि फलाना महराज, संत महराज ग्यान यग करनी जा रहे हैं साथ दिन का हरिद्वार में ग्यान यग्य हो रहा है कुम्बे मेले में ग्यान यग्य हो रहे ये ग्यान यग्य है वो ग्यान बाट रहे है किसी पास पैसा है पैसा बाट रहा है वित्ति यग्य धन यग्य कर रहा है कोई वस्त्र बाटता है कोई हवन करता है कोई खिलाता पिलाता है विश्णु यग, विश्णु यग में भोजन बंडारा लंगर प्रशाद चलाने पड़ते हैं, सब को खिलाओ जितने भी आते जाते हैं, कववा पंची, कुत्ता भी भूका नहीं जाएं, ये यग हैं, न्योच्छावर करना, बलिदान करना, समर्पित करना, बोलने से काम नहीं चलेगा, कि तनमन, धन, सब अर्पन, तेरा तुझको अर्पन क्या लागे मेरा, सिर्फ बोल दिया और अर्पन करने को कुछ नहीं, एक रुपया बड़ी मुश्किल से निकाल के गुल्लक में डाल दिया, नहीं, दिल खोल के, और वो भी एक रुपय डाला इसलिए, कि एक रुपय डालेंगे, तो पंड़त जी कहते हैं, कि इसका हजार गुणा बन क्या आएगा, और वो भी भगवान के चर्रों में डाल रहे हैं, तो पता नहीं, हजार गुणा क्या, दसजार गुणा बन क्या है, उस उ जिसमें फल की इच्छा नहीं है ए फला कांग्शी ए फला कांग्शीर विर्यग्यो विदेदिश्टो यह जते जो शास्त्रों को सामने रख करके वेदों को सामने रख करके जो यग्य किया गया है यश्टब्यम्मेवेती मना जो मन को प्रसंड करने वाला है, प्रफलित करने वाला है, ऐसा यग ये नहीं कुछ आपने किया और अधे मन दुखी-दुखी हो गया कि क्या जरूती? और पुरुष से बोल रही है, पती से क्या जरूती इतना सब करने कि, कितना रुप्या नस्ट हो गया खाम का ये तो खापी के चले गए ये सतोगुनी यЕग नहीं है मन है प्रसन करने वाला我就 कुछकर देटा है एसा येग सतोगुनी येग है येश्टब्यम्येवेथी मना समाज हाय चाह साथ्विका इसको साथ्विक येग कहा है जिसमें फल की इच्छा नहीं ऐ फला कांक्षिर भिरियग्यो विदीदिश्तो यह इज्यते यस्टब्यम मेवेती मना समाधाय सह सात्वी कहा ऐसा यह तो सात्वी की एग्य है जो आपने अपना करते भी समझ करके किया कि प्रभू ने मुझे मनुष्य का जीवन दिया है और सम्रद बनाया है जैसे भी रूप रेखा आपके उसके अंसार आपने कुछ न्योच्छावर किया अस प्रभू को यह विराट सुरू प्रभू का है उनको न्योच्छावर किया बली चड़ाई नर्बली नहीं यह पशो बली नहीं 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 नारियल की बली अपने पैसे की बली अपनी बुद्धी की बली ग्यान यग्य किया अन्यक यग्य हैं जिनका वर्णन किया आया है भगवान स्री कृष्छन कहते हैं कि यग्या नाम जप यग्यों हस्मी यग्यों मैं भी जप यग्य मैं हूँ जप यग्यों उसके पवित्र नामों का जप करना ये सबसे स्रेश्ट यग्य है ताब जप कीजिए भगवान का हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे